नमस्कार साथियों, न्यूज क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। राफेल की परत इतनी उधड़ चुकी है कि जब भी सरकार इसको बचाने की कोशिश करती है तो ऐसा लगता है कि सरकार की लंका लगने वाली है और तर्क हनुमान जी की पूंछ की तरह हो गए हैं जो बढ़ते ही जा रहे हैं। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं चीफ एडिटर प्रबीर पुरकायस्था। तो अभी जो सुप्रीम कोर्ट में चर्चा हुई उसमें यह कहा गया कि भाई राफेल के जो दस्तावेज थे वो डिफेंस मिनिस्ट्री से चोरी कर लिए गए और उसके बाद ये तर्क दिया जा रहा है कि ये दस्तावेज चोरी किए हुए हैं, official secret act का उल्लंघन करते हैं, इसलिए दस्तावेज गलत हैं, इन पे कार्रवाई की जानी चाहिए, बशर्ते कि राफेल की छानबीन की जाए या उस पर तर्क रखा जाए। तो इसको आप कैसे देख रहे हैं?
पहली बात तो इन्होंने नहीं कहा कि दस्तावेज गलत है, बल्कि जब कहा कि दस्तावेज चोरी हुई है, एक हिसाब से दस्तावेज सही है, इस पर मोहर लगाई गई है।
हम्म, हम्म,
नहीं तो अगर कहते दस्तावेज गलत है तो चोरी की बात ही नहीं आती, तो बोलते मैन्युफैक्चर्ड डॉक्यूमेंट्स है। तो ये जो बात उन्होंने कही अटॉर्नी जनरल ने, वेणुगोपाल ने, तो ये साबित कर दिया कि जो दस्तावेज निकला है, जो एन राम हिंदू में छापे हैं, जो एएनआई में छापा गया है, जो एक एक पन्ना कहा कि एक पन्ना नहीं था उसमें, वो भी दिखाया गया, और इसके साथ साथ दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस ने भी, न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन में छापे हैं। ये सही साबित अटॉर्नी जनरल ने खुद कर दिया है, पहली बात। दूसरी बात, अगर ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की बात होती है, ये कॉलोनियल एक्ट है, 1926 की मेरे ख्याल से एक्ट है ये। ये ये अगर प्रेस पे लगाया जाएगा तो ये मेरे ख्याल से आज़ादी के बाद इस तरह के कदम पहली बार की जाएगी कि प्रेस के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के उल्लंघन की मामला दर्ज किया जाए। तो ये नहीं कह रहे हैं कि राम साहब ने, एन राम ने दस्तावेज चोरी किया, का चोरी की, की हुई दस्तावेज आपने छापा है, तो इसीलिए आपने ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की उल्लंघन किया है। वास्तव में ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की उल्लंघन अखबार ने नहीं किया, जिन्होंने वो कह रहे हैं चुराया है उन्होंने किया, उन पर मामला क्या किया जा सकता नहीं, ये सवाल है। और जो अखबारों ने छापा है इसका राम जो है, उन पर यह दबाव होगा कि आप बताएँ किसने आपको दिया है। राम ऑलरेडी उन्होंने बता चुके हैं कि हम ये बताने वाले नहीं हैं, बुनियादी जिम्मेदारी है, पत्रकारिता है कि हम कभी भी अपना सोर्स को डिस्क्लोज नहीं करते।
पत्रकारिता, हाँ। हम्म, हम्म,
मेरे ख्याल से मुझे इस बात पे जोर देना चाहिए कि कोई भी न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन पर इस तरह के दबाव डालना, एक इसको जो कहते हैं चिलिंग इफेक्ट, कि आप पूरे पत्रकारिता को आप एकदम से रोकना चाहते हो, जो आपके लिए अनकंफर्टेबल सत्य है उसको दबाने के लिए अब उनको ज़ुबान बंद करना चाहते हो, रोकने रोकना चाहते हो। इसका असली नीयत तो ये निकल के आई है। और ये बात आपकी सही है, रफाल की जो डिस्कशन हो रही थी कोर्ट पे, जो मुद्दा था, असली मुद्दा के जगह पे ये मुद्दा आ गया है कि हम official secret act लगाएंगे, जो इस तरह के पर्दाफाश कर लाए उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, न कि सुप्रीम कोर्ट में चर्चा हो रही है। राफेल जजमेंट में जो तथ्य सरकार ने बताया था कोर्ट कोर्ट को, वो गलत था या सही था, जो एक्चुअली रिव्यू पिटिशन का मूल उद्देश्य है।
अटॉर्नी जनरल एक तर्क ये भी देखते हैं, बहुत अजीब सा तर्क लगता है, उनका कॉन्स्टिट्यूशनल पद भी है, उनकी एकदम एग्जैक्ट लाइन ये है कि every single sentence of you, meaning यानी कि जज, will be used by the opposition for destabilising the government, would you lordship want to be party to this. जबकि ये बात वो तब कह रहे हैं, एक तो कॉन्स्टिट्यूशन पद है, और दूसरी बात जब प्रधानमंत्री narendra modi कह रहे हैं अगर राफेल हमारे पास होता तो इस तरह की स्थिति नहीं आती, तो राजनीति तो इस पे चल ही रही है, और ये राजनीति का हिस्सा कैसे बन सकते हैं?
देखिए, दो पहलू है, मैं दोबारा कहना चाहूँगा। मुद्दा क्या था कोर्ट के सामने और अटॉर्नी जनरल कह क्या रहे थे। मुद्दा कोर्ट के सामने था रिवीजन पिटीशन जो Prashant Bhushan, arun shauri और yashwant sinha, हाँ, मुद्दा ये था कि रिवीजन पिटीशन जो Prashant Bhushan, arun shauri, yashwant sinha ने फाइल किया है, ये कौन सी रिव्यू के लिए क्यों बात कर रहे थे? रिव्यू इसलिए कहना चाहते थे कि कोर्ट के जजमेंट में cag report में के बारे में कहा गया था, cag report पार्लियामेंट के दे चुकी है और उस पर प्राइस फिगर्स को रिडैक्ट किया गया था, जो कि उस वक्त वो ये हकीकत नहीं थी। cag report आई भी नहीं थी और सीएजी की बाद में जो रिपोर्ट पे चर्चा किया गया उस पर यह भी है कि तब तक सीएजी उसको माना भी नहीं था कि हम रिडैक्ट करेंगे प्राइस फिगर्स को cag report में। तो ये गलत तथ्यों के आधार पे कोर्ट की जजमेंट आई है और इसीलिए रिव्यू पिटीशन थी कि आप इस चीज़ को करेक्ट करिए, क्योंकि तथ्य जो सरकार आपके सामने पेश किया था लगता है सील्ड कवर में, क्योंकि पब्लिक कोर्ट पे ये बात कही नहीं थी, तो सील्ड कवर में सरकार आपको लगता है गलत तथ्य दिया है, इसीलिए सरकार इस चीज़ को जो गलत चीज़ बताई है उसके आधार पे आपने जो जजमेंट लिया है, कोर्ट ने जजमेंट दिया है, वो जजमेंट गलत है, उसको रिव्यू करना चाहिए क्योंकि आधार ही गलत था।
कोर्ट के सामने सरकार भी ये कह रही है कि रिव्यू पिटीशन तो उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने कहा ग्रामेटिकल एरर था आपके जजमेंट पे, अंग्रेजी आपकी सही नहीं थी, उसकी सही अंग्रेजी आप कर दे, और उन्होंने रिव्यू पिटीशन नहीं मांगा पर चेंज ऑफ लैंग्वेज मांगा है जजमेंट में, और चेंज ऑफ लैंग्वेज ये नहीं है। Prashant Bhushan और दूसरों को ये कहना है ये चेंज ऑफ लैंग्वेज नहीं है, सब्सटैंटिव पोजीशन ऑफ लॉ इससे चेंज होता है, इसीलिए ये रिव्यू पिटीशन सरकार की भी माननी चाहिए। तो बहस इस बात पे अटॉर्नी जनरल नहीं किया, बल्कि ये बात कहा कि कोर्ट अगर इन चीज़ों को सुनेंगे और आप कुछ कमेंट करेंगे तो ये सरकार के खिलाफ जाएगी, आप ऑपोजिशन को साथ खड़े होंगे। तो एक तरह से कोर्ट को धमकी दे रहे थे कि आप अपने ज़ुबान राफेल के इस इशू पे अब ज़ुबान बंद कर लीजिए, नहीं तो आप भी ऑपोजिशन के साथ खड़े होंगे। तो जिस तरह से अब भारत सरकार के जो आ, क्या कहे मुख्य वक्ता है, तो उनकी अगर बातचीत देखें तो आप अगर सरकार को क्रिटिसाइज़ करते हैं तब ऑपोजिशन जो है वो पाकिस्तान के साथ खड़ा होता। अब कोर्ट अगर कोई सवाल सरकार से करता है तो वो ऑपोजिशन के साथ खड़ा होता। तो ये तो सबकी ज़ुबान बंद कर देने की बात है। और दुख की बात है कि अटॉर्नी जनरल जो आपने कहा एक कॉन्स्टिट्यूशनल पद पे हैं, वो सिर्फ सरकार की प्रतिनिधित्व नहीं कर रहे हैं, बल्कि ही वो एक law officer of the court भी हैं। तो वो इस तरह के बात कर रहे थे जिससे एक तरह से कोर्ट को धमकी दे रहे थे कि आप अपना ज़ुबान मत खोलिए, नहीं तो आप भी राजनीतिक रूप में ऑपोजिशन के साथ खड़े होंगे। अगर सरकार के साथ आप नहीं देंगे तो आप ऑपोजिशन के साथ खड़े हैं। जो मुझे कहते हैं ना कि मत के मत भेद नहीं हो सकता, अगर आप मतभेद रखते हैं तो आप दुश्मन हैं।
मनभेद दुश्मन है, ठीक है। तो वह रिव्यू पिटीशन रिव्यू पिटीशन तो इस पे फाइल की गई थी कि लीगल और फैक्चुअल एरर है, उसको आप देखिए। और बातचीत इस पे की जा रही है कि ऑफिशियल सीक्रेट है वगैरह वगैरह बातचीत की जा रही है, जबकि सारी चीज़ें सार्वजनिक रूप से स्पष्ट कर रही हैं कि ये ये गलतियां हैं। तो आपको लग रहा है कि आपको ऐसा लगता है कि जब भी राफेल का कोई मामला आता है तो उससे बड़ा मामला और खुल जाता है, और भी तर्क खुल जाते हैं कि सरकार सब कुछ छुपाने की कोशिश कर रही है, कि हनुमान जी का वह पूंछ बन जाता है कि आग लगते चली जाती है लंका में।
खैर अब देखिए, अगर ये ऐसी बात होती तो बोफोर्स नहीं आता हमारे सामने। बोफोर्स भी राम और हिंदू का बहुत बड़ा कृतित्व था, उन्होंने बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स छापे थे उस वक्त बोफोर्स डील में, वही एन राम थे। और टू जी वक्त के वक्त पे भी, टू जी स्कैम के वक्त भी बहुत सारे सरकारी तथ्य निकले थे, डॉक्यूमेंट्स निकले थे, कैबिनेट पेपर्स निकले थे, कैबिनेट डिसीशंस, कैबिनेट नोट्स निकले थे। इन सब के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत कार्रवाई करने की कभी बात नहीं आई थी। तो हमारे जो एक प्रेस की जो परंपरा रही है, मीडिया की जो परंपरा रही है, इसको अभी मिट्टी में मिलाने की कोशिश हो रही है। हमें देखना पड़ेगा इसका ये कहाँ तक जाएगा। अटॉर्नी जनरल कोर्ट से निकल के बाहर थोड़ा सा उनका नुक रुख नरम कर लिए थे, तो देखना पड़ेगा कहाँ पहुँचता है। पर इस पर कोई दो राय नहीं है कि चुनावी जो दौर अभी चलना शुरू हुआ, राफेल हटने वाला नहीं है, राफेल इस पे रहेगा। सरकार जितना भी कोशिश कर ले और जितनी भी बात लाए और जितना ही ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के बात करे, हकीकत तो यह है कि राफेल रहेगा। और बल्कि ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की बात करके उनकी पुष्टि की है कि सरकार की कुछ चीज़ों से डर लग रहा है, इसीलिए इस तरह से प्रेस को और दूसरे लोगों को ज़ुबान, कोर्ट की ज़ुबान को भी रोकने की वो कोशिश कर रहे हैं।
अंतिम सवाल आपसे, ये सारे जो घालमेल हैं, सब कुछ दिख रहा है, सब कुछ हो रहा है, हम हिंदी वाले हैं लगभग, ये सब कुछ अंग्रेजी मीडिया में चल रहा है, हिंदी अखबार में सारी चीज़ें आती भी नहीं है। आपको लगता है कि भाई जो माहौल जिस तरह से बनाया जा रहा है, तो ऐसी स्थिति में इतना बड़ा घालमेल जिसमें प्रधानमंत्री का मंत्रालय ऑफिस शामिल, कार्यालय शामिल है, ये आप विपक्ष राजनीति कर पाएगी इस पर और बहुत सारी जनता को मतलब इसमें एकमत कर पाए पाएगी जो पूरी हिंदी बेल्ट की जनता है, समझ पाएगी ये बहुत ही भ्रष्टाचार है, लूट है, जो हिंदी अखबार में दिखता ही नहीं है, एकदम से इस पे क्या चर्चा हो रहा है?
देखिए, अब मैं तो नहीं मानता हूँ कि सेंसरशिप चाहे परोक्ष हो और प्रत्यक्ष हो, कोई भी सेंसरशिप हो, चाहे किसी भी मीडिया के हो, हिंदी मीडिया, अंग्रेजी मीडिया, किसी और भाषा की मीडिया को हो, उससे आम जनता की समझ को आप बहुत दिन तक आप उसको आ, असली समझ से दूर रख सकते हो। मैं इस चीज़ को नहीं मानता। हम emergency, आप लोग तो उस वक्त जन्म भी नहीं लिए थे emergency के वक्त, हम तो वो सब दौर भी देख चुके हैं जब तक जब अखबार में कोई विपक्ष की बात तो दूर की बात है, कोई क्रिटिसिज्म सरकार की हो ही नहीं सकता था। उस वक्त भी पूरे नॉर्थ इंडिया, हिंदी भाषा भाषी क्षेत्र में ख़ास तौर से कांग्रेस इंदिरा गांधी के नेतृत्व में एकदम सफाया उसका हो गया था। तो मैं नहीं मानता हूँ कि असलियत आप ज़्यादा दिन तक छुपा सकते हो, चाहे जर्नलिस्ट की ज़ुबान बंद कर दो, टेलीविज़न पे आप अपना क्या कहते हैं भोंपू बिठा दो, इसके बावजूद सत्य जो है वो आखिर जनता के सामने पहुंचेगी। मैं नहीं समझता कि सिर्फ मीडिया की बात को मोड़ के आप सत्य को छिपा पाओगे लंबे अरसे तक।
शुक्रिया प्रबीर हमसे बातचीत करने के लिए। प्रबीर ने एक बहुत अच्छी बात कही कि असलियत देर तक नहीं छुपती है, असलियत यानी कि सच। सच ऐसा ही हो कि धुएं की तरह पूरे माहौल में फैल जाए। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।